नौसेना ने 11 समुद्री लुटेरों से बचाए 19 पाकिस्तानी नाविक। भारतीय नौसेना ने अरब सागर में सोमालिया के पूर्वी तट के पास से सोमवार को 19 पाकिस्तानी नाविकों की जान बचाई। ईरान के झंडे वाले जहाज़ को ग्यारह समुद्री लुटेरों ने किडनैप कर लिया था। इसके बाद नौसेना ने जहाज़ को रेस्क्यू करने के लिए अपना युद्धपोत आईएनएस सुमित्रा भेजा था। नौसेना ने रेस्क्यू किए गए जहाज़ का नाम एफपी अल नईमी बताया है। रेस्क्यू की कॉल मिलने के बाद भारतीय नौसेना ने समुद्री लुटेरों को सभी नाविकों को छोड़ने के लिए मजबूर किया। रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद लुटेरों को पकड़ लिया गया। पिछले 36 घंटे में यह दूसरा मामला है जब भारतीय नौसेना ने समुद्री लुटेरों के खिलाफ अभियान चलाने के लिए अपना युद्धपोत भेजा। रविवार रात को भी भारत ने ईरान के फिशिंग वेसल एफवी ईमान का रेस्क्यू किया था। इसे भी भारतीय लुटेरों ने पकड़ लिया था। इस पर सत्रह ईरानी क्रू मेंबर सवार थे। दोनों ऑपरेशन कोची के पश्चिमी में 850 नॉटिकल मील यानी पंद्रह किलोमीटर दूर चलाए गए। यह अरब सागर में समुद्री लुटेरों के हमले का छठा मामला है। इन घटना से पंद्रह दिन पहले ही भारतीय नौसेना के युद्धपोतों आईएनएस सुमित्रा ने एक ईरानी जहाज़ को समुद्री डाकू से बचाया था। सोमवार को एक बार फिर से ईरान के झंडे वाले जहाज़ अल नईमी पर समुद्री लुटेरों ने हमला कर दिया था और इस पर मौजूद 19 लोगों को बंधक भी बना लिया।